Good morning friends, exam guru YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं प्रदीप। आज की वीडियो हमारी ट्रिपल सी एग्ज़ाम के NIELIT के थर्ड वीडियो है। दो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, अगर आपने नहीं देखे तो आप जा करके उसको देख लें। चलिए फ्रेंड, तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर दे रखा है आपका, one drive of the cloud compound computing का ही एक एग्जाम्पल होता है कि जो आपका वन ड्राइव होता है वो एक क्लाउड कंप्यूटिंग का एग्जाम्पल होता है। तो जी हाँ, ये उसका एक एग्जाम्पल होता है, तो आपका आंसर हो जाएगा ट्रू, यानी कि ए। नेक्स्ट दे रखा है router work in physical layer. जो राउटर होता है वो फिजिकल लेयर पे वर्क करता है, तो जी नहीं, जो होता है फिजिकल लेयर पे नहीं करता, ये आपका किस पे करता है, इंटरनेट लेयर पर, ठीक है, यानी कि वायर लेवल पर। नेक्स्ट हो जाएगा आपका रोम। रोम मेमोरी का फर्मवेयर के नाम से भी जाना जाता है। जो आपका रोम होता है उसको हम फर्मवेयर कह सकते हैं। जी हाँ, हम उसको फर्मवेयर कह सकते हैं, यानी कि आपका हो जाएगा आंसर ट्रू। अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें, ठीक है फ्रेंड। चलिए अगला क्वेश्चन दे रखा है, I F I F S C code को किसी को भी शेयर कर सकते हैं, ट्रू या फॉल्स। तो आपको पता होगा, अगर आप किसी से चेक लेते हो या आप डी डी बनवाते हो, आप चेक लेते हुए उसमें I F C code number डालना ज़रूरी होता है। चेक लेते हुए कह रहा हूँ, ऑनलाइन पेमेंट के थ्रू, ठीक है। ऑनलाइन जब आप पेमेंट करते हो तो वहाँ पे I F S C code डालना पड़ता है, ठीक है फ्रेंड। तो यानी कि आप शेयर कर सकते हो ऑनलाइन पेमेंट मोड पर। लिब्रा ऑफिस में सिर्फ में सिर्फ D D M M Y Y में ही डेट लिख सकते हैं। कहने का मतलब जो हमारा लिब्रा ऑफिस होता है उसके अंतर्गत जो हम डेट लिखते हैं, पहले डे मंथ ईयर ऐसे होता है क्या, पहले डे लिखेंगे फिर मंथ लिखेंगे और फिर ईयर, या इसके फॉर्मेट को चेंज कर सकते हैं। तो आपको पता होगा इसके फॉर्मेट को हम आसानी से चेंज कर सकते हैं, एम एम डी डी वाई ये फॉर्मेट भी लिख सकते हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा फॉल्स। आज के क्वेश्चन में, आज की इस वीडियो में ज़्यादा क्वेश्चन होंगे। डेली वीडियो जो थी वो पच्चीस बीस क्वेश्चन की होती है। आज की इस वीडियो में आपके थर्टी क्वेश्चन होंगे लगभग। चलिए नेक्स्ट है आपका full form of I M E I. तो देखिए फ्रेंड्स, इसकी जो फुल फॉर्म होती है क्या होती है, इसमें आंसर मैंने मेंशन कर रखा है, इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिटी, ठीक है। इस तरह की कुछ फुल फॉर्म होती है, वो भी आपके एग्जाम में आ जाती है, तो आपको इन्हें भी अच्छे तरीके से कर लेना है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे, कोई भी ये वैसे नहीं है कि सब किसी ना किसी तरीके से एग्ज़ाम में आए हुए हैं। अगला आपका है save as a shortcut key in the Libre Office Calc. जो लिब्रा ऑफिस होता है उसके अंदर हम शॉर्टकट की क्या होती है सेव करने के लिए, तो फ्रेंड होती है आपकी कंट्रोल प्लस शिफ्ट plus S. Repeat कर रहा हूँ, control plus shift plus S, ये आपकी की होती है लिब्रा ऑफिस में, लिब्रा ऑफिस कैल्क में सेव करने की। ओके फ्रेंड, अगला है लिब्रा ऑफिस में पेस्ट करने की शॉर्टकट की क्या होती है? तो पेस्ट करने की सेम है, आपको लास्ट में वी लिख देना है, ठीक है, पेस्ट का वी होता है जैसे। आगे बात करें लिब्रा ऑफिस में प्रिंट व्यू की, प्रिंट के लिए आपको control plus shift plus O, तो कंट्रोल शिफ्ट तो दोन, दोनों में सेम चलेगा, ठीक है। जो आपने सेव करना था control plus shift plus S था, आपको आ, सेव वो पेस्ट करना था तो control plus shift plus V था, और आपको प्रिंट करना है तो control plus shift plus O होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टी दे रख, फिफ्टी वन दे रखा है, ए ई पी एस की फुल फॉर्म क्या है? तो इसकी फुल फॉर्म होती है Aadhaar enable payment system. Okay, next है पोकेमॉन गेम खेलने के बच्चों पर क्या असर पड़ता है? अगर पोकेमॉन गेम खेलते हैं तो उससे बच्चे के दिमाग पर बुरा प्रभाव पड़ता है, मेंटलिटी वीक होती है। ओके फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट है लिब्रा ऑफिस कैल्क में एक कॉलम चुनने के लिए शॉर्टकट की क्या होती है? कंट्रोल प्लस स्पेस दबाओ, आपको नेक्स्ट कॉलम जो होगा वो मिल जाएगा। नेक्स्ट है कंप्यूटर के जनक किसे कहते हैं? जैसे कि आपको पता होगा कंप्यूटर के जनक जो कहते हैं चार्ल्स बेबेज कहलाते हैं, क्योंकि चार्ल्स बेबेज ने ही सबसे पहले कंप्यूटर का आविष्कार किया था, ठीक है। और इनकी जो असिस्टेंट थी वो लेडी अगस्टा थी, ठीक है फ्रेंड, तो उन्हें भी कंप्यूटर के जनक के सपोर्ट के रूप में माना जाता है। चलिए, एटीएम पिन में अंकों की संख्या कितनी होती है? तो फ्रेंड जो एटीएम पिन होती है आपको पता होगा उसके अंदर संख्या कितनी होती है, पासवर्ड जो मेंशन करते हैं हम एटीएम का होता नहीं है, पंद्रह अट्ठाईस चौदह बीस, इस तरीके से आपका पासवर्ड होता है। तो कितने अंक की होती है? फोर डिजिट का होता है एटीएम पिन। आजकल तो आप अपने आप बना सकते हो और उसको चेंज भी कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट है ईमेल भेजने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला प्रोटोकॉल क्या होता है? एस एम टी पी। इस प्रोटोकॉल के थ्रू हम मेल भेजते हैं। एम एम आई डी में कितनी संख्याएँ होती हैं? ये आपका मोबाइल मनी आइडेंटिफायर होता है, इसके अंदर सेवन डिजिट होती हैं। ओके फ्रेंड, आपको पता कौन सा सर्च इंजन चीन का है? यानी कि चीन ने भी एक सर्च इंजन, चीन का जो सर्च इंजन है वो क्या है? बेडू। ये आपका चीन का एक सर्च इंजन है सर्चिंग के लिए। थ्री डी प्रिंटिंग किसके लिए प्रयोग किया जाता है? जब भी आप कोई फिजिकल गुड्स की बनाते हो तो उसके लिए थ्री डी आपकी आवश्यकता पड़ती है प्रिंट की, यानी कि भौतिक वस्तुओं के लिए थ्री डी की ज़रूरत पड़ती है। नेक्स्ट है सिक्सटी आपका लिब्रा ऑफिस में लिब्रा ऑफिस में कैल्क में फुल स्क्रीन को शॉर्टकट कुंजी क्या होती है? अगर आप इसकी फुल स्क्रीन करना चाहते हो तो इसकी जो होती है कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस जी, ये आपकी की होती है किसके, लिब्रा ऑफिस शॉर्टकट की फुल स्क्रीन करने की। आगे है full form of Q R code क्या होता है, क्विक रिस्पॉन्स कोड, बहुत ही तेज़ी से रिस्पॉन्स करना, ठीक है। ब्लूटूथ क्या है, ब्लूटूथ एक डाटा ट्रांसफ़र की अधिकतम दर होती है जिसके थ्रू हम डाटा ट्रांसफ़र कर लेते हैं। आगे है पोकेमॉन गेम कैसे खेलते हैं, वो किस चीज़ में खेला जाता है। इट मीन आपको पता है मोबाइल में भी खेल सकते हो आप, अपने पीसी में भी खेल सकते हो पोकेमॉन, ठीक है। नेक्स्ट है फ्रेंड आपका 64 दे रखा है, किसमें सीवीवी में कितनी संख्याएँ होती है, तो आपको पता होगा सीवीवी में 3 डिजिट होती हैं, ठीक है। कार्ड जो एटीएम कार्ड होता है, डेबिट कार्ड, उसके पीछे। कंप्यूटर का हार्ट किसे कहते हैं, कंप्यूटर का हार्ट आपका सीपीयू होता है। नेक्स्ट है यूपीआई पिन में अंकों की संख्या कितनी होती है, तो ये आपको पता होगा यूपीआई पिन में अंकों की संख्या कितनी होती है फ्रेंड, 6 होती है, ठीक है। 67 है विंडोज 2000 में कैलकुलेटर मौजूद है या नहीं, तो इसमें आपका आंसर है ट्रू, हाँ सॉरी एक सेकेंड, हाँ ट्रू ही दे रखा है। विंडोज़ 2000 में कैलकुलेटर मौजूद होता है, तो जी हाँ उसके अंदर मौजूद होता है, ठीक है फ्रेंड। चलिए नेक्स्ट है यूपीआई में अधिकतम कितने पैसे ट्रांसफ़र किए जा सकते हैं, ये क्वेश्चन मैं पहले भी करा चुका हूँ। यूपीआई में मैक्सिमम कितने ट्रांसफ़र किए जा सकते हैं, 1 लाख, ठीक है फ्रेंड, तो इसका आंसर हो जाएगा 1 लाख। चलिए देखिए, ये मैंने इसलिए इसका आंसर कर दिया था, हाइड कर दिया था ताकि आप पहले सोचें। तो फ्रेंड्स पहले आप इसके आंसर मेंशन लिखा करो कमेंट बॉक्स में, उसके बाद फिर मैच करा करो कि आपका आंसर हुआ क्या है। फिर आप टोटल कैलकुलेट करो कि आपके 20-30 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं, इससे आपको पता लग जाएगा आपका टेस्ट कैसा चल रहा है, ठीक है फ्रेंड। चलिए 69 दे रखा है, बीसीसी का फुल फॉर्म क्या होती है, तो जैसे कि आपको बीसीसी की फुल फॉर्म पता होगी क्या होती है फ्रेंड, ब्लेंड कार्बन कॉपी, ठीक है, ब्लाइंड कार्बन कॉपी होती है, ब्लाइंड कार्बन कॉपी होती है आपकी। इसमें देखो आंसर आप देख सकते हो, ये रही blind carbon copy. Last question for today, Libre Office Calc में अधिकतम जूम कितना होता है, तो फ्रेंड लिब्रा ऑफिस में आप मैक्सिमम 400% तक जूम कर सकते हैं। ओके फ्रेंड, कितना कर सकते हैं, 400% तक जूम कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो को पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। फ्रेंड्स जो भी आपके व्यूज़ है वो दिया करिए, ठीक है, उससे मेरे को मोटिवेशन मिलेगा, इस तरह की वीडियो हम और बनाएंगे। और अगर आपको इसमें कुछ चेंजेस चाहते हैं तो भी आप बताएं, ठीक है फ्रेंड्स। मिलेंगे फिर अगली वीडियो में, अभी के लिए हैव अ नाइस डे।